फाइनली इंतजार के बाद कान फिल्म फेस्टिवल में एश्वर्या ने रेड कापिट पर अपनी खूपसूर्थी का एश्वर्य बिखेरा अपने लुक से वो हर किसी को इंप्रेस करती नजर आई उनकी खूपसूर्थी को देखकर हर कोई हका बका रह गया सोशल मीडिया पर भी एश्वर्या की कान फिल्म फेस्टिवल की जो फोटोस आई है वो तेजी से वाइरल हो रही है तो कैसा था एश्वर्या राय बच्चन ही है जिन्होंने अपने एश्वर्य से कांस्विम फेस्टिवल के रड़ कार्पिट पर अपने हुस्न का पर्चम लहराया और खुबसूर्ती से हर किसी का दिल जीत लिया गोल्डन मर्मिट यानि की सुनहरी जलपरी के अफ़तार में एश्वर्या की खुबसूर्ती देखते ही बन रही थी जैसे ही एश्वर्या का कांस्विम लुक्स सोचल मीडिया पर साब ने आया वैसे ही लोगों ने इनकी लुक्स की दारीव करनी शुरू कर दी एश्वर्या का लुक काफी शांदार लग रहा है एश्वर्या ने रेड कार्पेट पर फ्रिश कट डोल मेटेलिक गाउन पहना हुआ था जो उनकी घुपसूरती पर चार चान लगा रहा है एश्वर्या ने भी अपनी कांस लुक की तस्वीरें और वीडियो इंस्टाग्राम पर शेयर की है मेटलिक गाउन के साथ एश्वर्या ने गोल नेल पेंड किया हुआ है उनका मेक अप बहुत ही कम और हलका है एश्वर्या ने साइड पार्टिंग के साथ बालों को खुला रखा हुआ है उन्होंने कानों में स्टूरस पहना है और रिंग भी पहनी हुई है इस बार भी एश्वर्या अपनी बेटी अराध्या को अपने साथ का और स्लीता बहुची लेकिन रेट कार्पिट पर जाने से पहले उन्होंने अपनी वेटी के साथ वक्त बिताया और वन्यों तक तक ची इस वक्त ऐश्वर्या में अपनी वेटी के हाथ को थामा रखा अराध्या ने भी अपनी यमी ममी से मैचिंग करती हूँ येलो फ्रॉक पहना हुआ था जिसमें वो काफी प्रिटी लग रही थी कि इसके बाद एश्वर्या रेट कार्पिट पर नजर आए और अपने फैशन स्टाइल मेक अप और खुबसूरत मुस्कान से इंटरनेशनल मीडिया के साथ ही भारतिया मीडिया का भी दिल जीतिया अब भई हर किसी को इंतसार था कि लगातार 17 सालों से कांस के रेट इसका प्रतिने दुट्य करने वाली जील सी नीली आखो वाली एश्वर्या कब नजर आएंगी और देखिए पहले ही लुक से आश्वर्या अपना मैजिक चलाया और ये बता दिया कि उनके एश्वर्य के आगे अब भी सब फीके पर जाते हैं बता दे कि पिछले साल एश्वर्या ने रेड कार्पिट पर बटरफ्लाई गाउन पहना था जिसमें बेहत खुबसूरत रंगों का सेलेक्शन किया गया था इस गाउन में भी एश्वर्या ने अपनी खुबसूर्ती से हर किसी को दीवाना बना रिया था वहीं साल 2017 में उन्होंने बार्बी डॉल्स इंस्पायर गाउन पहना था और रेड गाउन में रेड हॉट खुबसूर्ती का जादू चलाया था एश्वर्या हर साल अपने फैशन स्टाइल और खुबसूर्ती से लोगों का दिल जीतने में काम्याब हुई है तब ही तो वो 17 साल उसी कांस का हिस्सा है बतादे कि एश्वर्या से पहले प्रियांगा चूपडा ने भी इस साल डेव्यू किया है वो दूसरे दिन अपने पती निक जॉनस के साथ नजर आई और वाइट गाउन में उनके खुबसूरती देखते ही बन रही थी इस मौके पर पती निक जॉनस जाता पकले हुए नजर आए क्योंकि कांस में उस दिन बारिश जो हो रही थी निक और प्रियांका ने अपने अंदास से लोगों का दिल जीता वहीं दिपिका पदकोन भी कांस में अपने चार डिफ्रेंट लुक से लोगों का दिल जीतने में काम्याब रही हालकि उन्हें लैमन गाउन के चलते ट्रॉलिंग का शिकार होना पड़ा लेकिन उन्हें उससे फर्क नहीं पड़ा पती रनपीर सिंग ने भी उनकी चमकर तारीफें की वहीं टीवी की कुईन हिना खान ने भी इस साल कांस में अपना डेवियू किया और अपनी खुबसूर्टी से सब का दिल जीता डायना पैंटी भी कांस के रेड कार्पिट पर नजर आई और अपने दलकश अंदाज से दर्शकों का दिल जीता हुमा कुरेशी भी कांस में पहुची और अपने हुस्न का परचम लहराया लेकिन जनाब अगर दिपिका और प्रियंका को किसी ने फैशन के मामने में कड़ी ठकर दी तो वो रही एश्वर्य रॉय पच्चन जिन्होंने हर बार की तरह अपने हुस्न का जल्वा चलाया और कहना गलत नहीं होगा कि 45 साल की उम्र में एश्व का एश्वर्य आज भी परकरार है